हेलो एवरीवन, तो Bigg Boss eighteen में दिग्विजय और कशिश ने wildcard के तौर पर एंट्री ले ली है और आते ही घर के अंदर घर वालों से पंगा लेना स्टार्ट कर दिया है और अविनाश को बदतमीज बोला है और विवियन के बारे में और ईशा के बारे में काफ़ी कुछ उन्होंने बोला है। तो गाइस, जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि बिग बॉस में अभी घर के अंदर काफ़ी सारे पंगे स्टार्ट हो गए हैं, काफ़ी लड़ाइयाँ चालू हो गई हैं और ये दो जो wildcard एंट्री हुई है इन्होंने भी आते से ही घर के लोगों से पंगा लेना शुरू कर दिया है। तो क्या है पूरी खबर, तो चलिए हम आपको बताते हैं कि दिवाली के फेस्टिवल पर बिग बॉस के घर में काफ़ी रौनक देखने को मिली। वीकेंड का वार एपिसोड में सलमान खान का एक अलग ही स्वैग देखने को मिला जो कि पब्लिक को काफ़ी पसंद आया। उन्होंने शो में आते ही कई कंटेस्टेंट की लताड़ लगाई तो कुछ के साथ मस्ती भी की। वहीं उन्होंने शो में आने वाले दो wild card contestant Digvijay Singh Rathi और Kashish Kapoor से भी सबको मिलवाया। दोनों ने आते ही भाईजान के सामने स्टेज पर लड़ना भी शुरू कर दिया। इसके बाद घर में जाने से पहले ही दोनों ने बिग बॉस में जितने भी उस घर के अंदर मौजूद कंटेस्टेंट से सभी से पंगा लेना स्टार्ट कर दिया। दोनों का एक प्रोमो सामने आया है जिसमें वह विवियन, अविनाश और ईशा के बारे में बात करते हुए उन पर अपनी भड़ास निकालते हुए नजर आते हैं। Bigg Boss eighteen का एक प्रोमो सोशल मीडिया पर यह भी काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है जिसमें wildcard contestant Digvijay को विवियन के बारे में बात करते हुए सुना जा सकता है कि वो क्या कहते हैं। वो ये कहते हैं कि मुझे इस सीज़न में कोई पसंद नहीं आ रहा है। मैं कहना चाहता हूं कि विवियन भले ही होंगे शो के लाडले, लेकिन मैं जनता का लाडला बनने के लिए आया हूं। अब भाई ये लाइन सुनने के बाद जो मधुबाला एक्टर आप जानते ही कौन है, विवियन का चेहरा जो है ना उसका रंग उड़ जाता है, चेहरा उनका देखने लायक होता है। तो भाई इसके बाद कशिश नज़र आती हैं तो वह कहती हैं कि मैं घर वालों को बस इतना ही कहना चाहूँगी कि मैं किसी की भी बकवास यहाँ पर सुनने के लिए नहीं आई हूँ और ना ही सुनूंगी, मैं सबकी ईंट से ईंट बजा दूंगी। अविनाश बहुत बदतमीज है और किसी को उन्हें ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि अविनाश कितना बदतमीज़ है। इसके बाद कशिश घर की सदस्य ईशा के बारे में भी बात करती हुई नज़र आती हैं। कहती हैं कि वह बहुत ही मीन बीची टाइप की लड़की है। ऐसे में अब देखना होगा कि घर में एक साथ रहने के बाद इनका सबके साथ कैसा रिएक्शन और इक्वेशन होता है। शहजादा धामी शो के बाहर हुए हैं। अब इस वीकेंड का वार एपिसोड में घर से शहजादा धामी तो सब लोगों को पता ही है कि बाहर हो गए हैं और वो ये भी कह रहे थे कि मेकर्स ने उन्हें जानबूझकर बाहर कर दिया है, नहीं तो वो काफ़ी आगे तक जाते। उन्होंने ये भी बताया कि उनके अकॉर्डिंग शो में सबसे अच्छा जो गेम खेल रहे हैं उनका नाम विवियन है और वो दिमाग से अपने खेलते हैं, फालतू की बकवास वो नहीं करते हैं। और उन्होंने शो से आने के बाद में घर के अंदर के माहौल के बारे में पूरी जानकारी दी।
तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि सलमान खान के शो में जो wildcard एंट्री ली है उनके क्या नाम है, उनका नाम है Digvijay Singh और Kashish Kapoor. अब ये दोनों कौन हैं, तो चलिए हम आपको शॉर्टकट में बता देते हैं कि ये दोनों कौन हैं। अगर बात की जाए Kashish Kapoor के बारे में कि Kashish Kapoor कौन है, तो कशिश रियलिटी शो की स्टार है। वो सोशल मीडिया पर काफ़ी पॉपुलर हैं। उन्हें Sunny Leone hosted show Splitsvilla fifteen से पॉपुलैरिटी मिली थी। ये शो उनके करियर का टर्निंग पॉइंट रहा था। कशिश बिहार की रहने वाली हैं और अपनी बोल्डनेस, रोमांटिक अंदाज के लिए जानी जाती हैं। वो बिहार में मिस फैशन आइकॉन का अवार्ड भी जीत चुकी हैं। सोशल मीडिया पर उनके छह लाख से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। अगर बात की जाए दिग्विजय सिंह के बारे में तो दिग्विजय सिंह भी स्प्लिट्सविला फिफ्टीन में कशिश के साथ थे। इसके अलावा वो रोडीज़ में भी नज़र आ चुके हैं। दोनों शो से उन्हें काफ़ी पॉपुलैरिटी हासिल हुई है। डेटिंग शो में इन्होंने काफ़ी कंट्रोवर्सी की थी। इंस्टाग्राम पर इनके एक पॉइंट तीन मिलियन फॉलोअर्स हैं। इनका एक यूट्यूब चैनल भी है जिस ऐसे में अब Bigg Boss अठारह में कशिश और दिग्विजय को साथ में देखना दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि उनकी शुरुआत भी तीखी ही हुई है। तो गाइस, आप लोग क्या कहना चाहते हैं और आपकी क्या राय है इन दोनों के बारे में कि ये बिग बॉस में जाकर घर के अंदर काफ़ी कुछ धमाल करने वाले हैं क्या? कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिखें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी ही एक अपडेट के साथ में।